हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 23 जनवरी 2022 और आज की 14-15 इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट्स रहने वाली हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए देख लेते हैं पहली अपडेट से। तो ये रही पहली अपडेट। हिमाचल में 24 घंटों में आए हैं कोरोना के 2216 नए केस, 1986 हुए ठीक, सोलन में तीन सौ उनासठ, कांगड़ा में तीन सौ अठतीस, सिरमौर में दो सौ नब्बे, बिलासपुर में दो सौ चालीस, मंडी में दो सौ इकतीस, शिमला में दो सौ अट्ठाईस, ऊना में एक सौ इक्यासी, हमीरपुर में एक सौ बहत्तर, कुल्लू में सत्तानवे, चंबा में छियालीस, किन्नौर में चौबीस, लाहौल स्पीति में दस। कुल संक्रमितों की बात करें दो लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ छियासठ एक्टिव केस हैं, सत्रह हज़ार दो सौ पचानवे और अब तक जो है दो लाख अठतीस हज़ार तीन सौ सोलह जो है ठीक हो चुके हैं। तो ये दोस्तों अभी तक की लेटेस्ट अपडेट है। आज जो है केस पहले के मुकाबले थोड़े कम आए हैं। कल उनतीस सौ तीन हज़ार के करीब केस थे और आज जो है बाईस सौ सोलह यानी कि दो हज़ार दो सौ सोलह केस यहाँ पर जो पिछले चौबीस घंटों में आए हुए हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, विकल्प देने वाले कर्मचारियों को ही मिलेगा फरवरी में संशोधित वेतन। हिमाचल में दो लाख कर्मचारियों में से अधिकांश ने नहीं किया विकल्प के लिए आवेदन। ये दो विकल्प दिए हैं कर्मचारियों को, तो दो दशमलव दो पाँच या दो दशमलव दो पाँच के गुणकों से वेतन तय करने के दो विकल्प मांगे गए हैं। बेसिक वेतन में विकल्प को गिना गिना जाएगा, इससे जो है वित्त विभाग की ओर से जारी पे मैट्रिक्स के कोष्ठक से मिलाया जाएगा। मुख्यमंत्री जयराम ने आज बुलाए कर्मचारी नेता। तो प्रदेश में विकल्प देने वाले कर, सरकारी कर्मचारियों को ही जनवरी का नया संशोधित वेतनमान फरवरी में मिलेगा। दो करीब दो लाख कर्मचारियों में से अभी तक नब्बे सॉरी दस फीसदी के ही वेतन निर्धारण दस्तावेज राज्य के कोषागारों में पहुंचे हैं। सरकार ने तीन फरवरी तक ही विकल्प मांगे हैं, जबकि वेतन बनाने का काम हर महीने पच्चीस तारीख के बाद शुरू हो जाता है। विकल्प देने की अवधि बढ़ाने की भी यहाँ पे चर्चा है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, शिमला के जाखू, कुफरी और रोहतांग में बर्फबारी, ठंड बढ़ी। हिमाचल में आज भी बर, भार, भारी बर्फ बारिश और हिमपात का येलो अलर्ट। देर शाम तक शिमला शहर में गिरते रहे फाहे। ऊपरी शिमला का राजधानी शिमला राजधानी से फिर कटा संपर्क। तो ताज़ा बर्फबारी के बाद एक बार फिर से ऊपरी शिमला से राजधानी का सड़क संपर्क कटा है। शनिवार दोपहर को बर्फबारी के बाद कुफरी, खड़ा पत्थर, नारकंडा, खिड़की सहित ऊंचाई वाले क्षेत्रों में वाहनों की आवाजाही प्रभावित जो है हुई है। राजधानी शिमला के जाखू, कुफरी और रोहतांग समेत कई चोटियों पर शनिवार को बर्फबारी हुई। रिज मैदान शिमला पर भी फाहे गिरे हैं। इससे जो है प्रदेश में ठंड भी बढ़ गई है। लाहौल कुल्लू किन्नौर के इलाकों में हिमखंड गिरने की भी जारी हुई है चेतावनी। उधर देर शाम को शिमला शहर में भी बर्फबारी का दौर शुरू हो गया है। हिमाचल प्रदेश में रविवार को भी भारी बारिश और बर्फबारी का येलो अलर्ट जो है जारी हुआ है।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही वर्ष 2017। दोस्तों बात हो रही है Hpssc की, तो इसको ले इसके जो मूल्यांकन को लेकर यहाँ पर एक न्यूज़ आई है। तो आपको पता ही होगा कि अभी जो है जो क्लास सी में जो पोस्टें होती हैं, ठीक है, उनमें जो है इवैल्यूएशन अभी ख़त्म कर दी जाएगी, है ना। तो अभी जो है उसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वो आना है। तो ये यहाँ पे कहा गया है कि वर्ष 2017 में सरकार ने चतुर्थ श्रेणी यानी कि फोर्थ श्रेणी, फोर्थ क्लास और तृतीय श्रेणी थर्ड क्लास के पदों पर भर्ती के लिए साक्षात्कार प्रक्रिया ख़त्म की थी। तो मेरिट सूची लिखित और मूल्यांकन परीक्षा के आधार पर ही जारी हुई थी। अब अधिसूचना में देखना दिलचस्प, क्योंकि अब जो है इन्होंने इवैल्यूएशन भी ख़त्म कर दी है, सीधा डायरेक्ट जिनके मार्क्स होंगे उन्हीं के बेस के ऊपर ये जो है मेरिट लिस्ट बनाएंगे। बट अभी अधिसूचना जारी नहीं हुई है जो आती है। तो यहाँ पे ये अभी देखना दिलचस्प रहेगा। ये यहाँ पे कहा गया है कि मूल्यांकन परीक्षा खत्म करने की शर्त आगामी समय में होने वाली भर्तियों पर लागू होती है या वर्तमान में जारी भर्तियों में इसे लागू किया जाता है। यानी कि जो ये शर्त जो है इवैल्यूएशन वाली, ये जो अपकमिंग एग्ज़ाम होंगे उनके लिए है या जो अभी चले हुए हैं एग्ज़ाम उनके भी, उनके ऊपर भी ये लागू होगी। ये अभी नोटिफिकेशन में साफ़ होगा, अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया है। जैसे बहुत सारे बोल रहे थे कि अभी एग्ज़ाम हो रहे हैं तो अभी एग्ज़ाम जिनके पेंडिंग पड़े हुए मतलब पीछे के, तो उनके ऊपर भी ये लागू हो जाएगी व्यवस्था जो है, ये शर्त जो है। बट अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन में लिखा होगा कि ये अपकमिंग एग्ज़ाम्स के लिए है, जो होने हैं अभी रिटर्न जिनके, उनके लिए है या सभी के लिए जो अभी चले हुए हैं वर्तमान में, प्रेजेंट में जो चले हुए हैं उनके लिए भी है या केवल अपकमिंग के लिए है। तो ये नोटिफिकेशन में साफ होगा। तो अगर वर्तमान भर्तियों पर यह निर्णय लागू हुआ तो आयोग मूल्यांकन परीक्षाएं टालकर केवल लिखित परीक्षाओं की मेरिट सूची ही तैयार करेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, चुनावी रैलियों, सभाओं व जुलूस पर अब 31 तक जारी रहेगी रोक। पहले चरण में 28 से अधिकतम 500 लोगों के साथ सभाओं को मंजूरी। खुली जगहों पर वीडियो बैन से प्रचार। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, इकतीस जनवरी तक बढ़ा दी है रोक। और हालांकि पिछले चरण के लिए पार्टियों व उम्मीदवारों को 28 जनवरी से 8 फरवरी तक सशर्त चुनावी सभा करने की अनुमति है। सभा के लिए खुले में अधिकतम 500 लोग, मैदान की पचास फीसदी क्षमता या राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की स्वीकृति की क्षमता की शर्त इसमें जो है रखी जाएगी। अब पाँच की जगह दस लोग प्रचार कर सकेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, हमीरपुर की बेटी कांगड़ा में थामेगी एम्बुलेंस की स्टीयरिंग। बाईस साल की नैन्सी प्रदेश की पहली महिला एम्बुलेंस चालक। नैन्सी ने पूरा किया मां का सपना। दोस्त बोलने लगे लोग क्या कहेंगे। तो ये दोस्तों एक लेटेस्ट अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, दो और वन रक्षक निलंबित, रिट के जंगल में चला सर्च अभियान।
वन विभाग को जंगल में खैर के इकतीस पेड़ काटने जाने के काटे जाने के मिले साक्ष्य और वन विभाग के उच्च अधिकारियों ने जो है नेतृत्व में एक टीम ने शनिवार को दूसरे दिन भी नूरपुर क्षेत्र में एक अन्य जंगल में दबिश दी। जांच के दौरान खैर के इकतीस पेड़ों को काटे जाने के साक्ष्य मिले हैं। तो बारिश के बावजूद बरंडा क्षेत्र की पंचायत रेट में वन विभाग की उच्च उच्च स्तरीय टीम ने के सर्च अभियान में जो है अवैध कटान के साक्ष्य पाए जाने और ड्यूटी में कोताही मिलने पर गंगत बीट और ब्लॉक गंगत के दो वनरक्षक को जो है सस्पेंड कर दिया गया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। ऑनलाइन पढ़ाई के लिए सरड बम्मी के बच्चों को ढूंढने पड़ रहे हैं ऊंचे स्थान। मोबाइल सिग्नल न होने से ग्रामीण और विद्यार्थी परेशान, क्षेत्र में टावर लगाने की गुहार। तो यहाँ पे पढ़ने की दिक्कत इन बच्चों को आने से जो है इन्होंने टावर यहाँ पे लगाने की जो है मांग की है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। हिमाचल के साथ दूसरे राज्यों के किसानों की आर्थिकी भी सुधरेगी कृषि यूनिवर्सिटी सुधारेगी कृषि यूनिवर्सिटी। विश्वविद्यालय से विकसित फसलों की पांच किस्मों को राजपत्रों में किया अधिसूचित। भारत सरकार के राजपत्र में जगह मिलना प्रदेश विश्वविद्यालय के लिए गौरव की बात। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। चालक पद के लिए दस फरवरी तक करें आवेदन। दोस्तों विकासखंड परागपुर में दैनिक वेतन भोगी आधार पर चालक का पद भरा जाएगा। खंड विकास अधिकारी परागपुर ने बताया है कि इच्छुक प्रार्थी दस फरवरी तक जो है साढ़े चार बजे तक अपने आवेदन खंड विकास कार्यालय परागपुर में सादे कागज पर दे सकते हैं। इसके लिए चालक पद के लिए आवेदन का दसवीं पास होना जरूरी है। साथ ही आवेदक के पास हल्के और भारी यात्री वाहन चलाने का वैध ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए। आयु अठारह से पैंतालीस के बीच की होनी चाहिए और वह हिमाचल प्रदेश का स्थायी निवासी होना चाहिए। ठीक है, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे। नेक्स्ट अपडेट ये रही। लाहौल में बर्फ़ के पहाड़ पर चढ़ने के गुर सीख रहे युवा। हिमाचल, दिल्ली, बंगलुरु और उत्तराखंड के प्रशिक्षु ले रहे हिस्सा। आइस हॉकी प्रतियोगिता के बाद लाहौल में आइस क्लाइंबिंग का प्रशिक्षण। माइनस पाँच से दस डिग्री तक चल रहा लाहौल का तापमान। नेक्स्ट अपडेट ये रही। देहरा में भरे जाएंगे आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं के पद। तो बाल विकास परियोजना देहरा के अधीन आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के दो दो और सहायकों के तीन पद यहाँ पे भरे जाएंगे। ये आप यहाँ पे देख ही सकते हो दोस्तों। इन पदों के लिए सात फरवरी को सात फरवरी को सुबह ग्यारह बजे एसडीएम कार्यालय ज्वालामुखी में साक्षात्कार आयोजन किया जाएगा। उन्होंने बताया कि रिक्त पदों को भरने के लिए पात्र उम्मीदवार जो है पाँच फरवरी साढ़े पाँच बजे तक सादे कागज पर अपने संपूर्ण दस्तावेजों सहित आवेदन कर बाल विकास परियोजना अधिकारी देहरा कार्यालय में अपने प्रार्थना पत्र जो है जमा करवा सकते हैं। जो प्रार्थी निर्धारित तिथि तक अपना प्रार्थना पत्र नहीं दे सके वो सात फरवरी को सीधे साक्षात्कार में भाग ले सकते हैं।
ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, नौकरी चाहिए तो 27 को पहुंचे मॉडर्न मॉडर्न आईटीआई परागपुर। दोस्तों परागपुर में स्थित मॉडर्न आईटीआई में 27 जनवरी को रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है। इसमें रोजगार मेले में जो है फिटर, मशीनिस्ट और टर्नर ट्रेडों के पास और अपीयरिंग उम्मीदवार जिनकी आयु 25 साल तक हो भाग ले सकते हैं। ठीक है, और उन्हें पहले साल अप्रेंटिस के दौरान बानवे सौ रुपये प्रति माह मानदेय दिया जाएगा। अप्रेंटिस के बाद दो वर्ष के बाद जो है के लिए थर्ड पार्टी रोल पर रखा जाएगा और उसमें लगभग दस से पंद्रह प्रतिशत जो है वेतन में वृद्धि होगी। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, पूरा आप यहाँ पे पढ़ना चाहो तो यहाँ पे पढ़ सकते हो। सत्ताईस जनवरी को संस्थान के प्रांगण में अपने सारे प्रमाण पत्रों और पासपोर्ट साइज फ़ोटो सहित पहुँचना होगा। ओके, तो यहाँ पे यहाँ पे देख लो दोस्तों। अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एक मोस्ट इम्पोर्टेंट जो आप भी पूछ रहे थे, ठीक है, कि HPU B.ED entrance exam 2022 का कब होगा। तो दोस्तों देखो अभी कुछ दिन पहले ही इनके फाइनल राउंड ख़त्म हुए हैं बीएड के, है ना। और अभी हम अगर बात करें 2022 की, और इससे पहले मैं बता दूं दोस्तों पीजी के जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है, कुछ हिमाचल के एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो कब होंगे, उसके लिए मैंने कल वीडियो बनाई थी, एक नोटिफिकेशन आया था, वो भी मैं ऊपर आई, I card में आपको दे दूँगा, वो भी चेक कर लेना, ठीक है। और एच पी बी एड की बात करें कि कब होगा एंट्रेंस एग्ज़ाम, दोस्तों ये अगर अगर डिले नहीं होता है तो मई में आपके फॉर्म निकलेंगे, जून तक ये फॉर्म भरेंगे, फिर जुलाई में आपका एग्ज़ाम होगा, अगर डिले नहीं होता है तो, ठीक है। मई में आपके क्या निकलेंगे, फॉर्म निकल जाएंगे मई, अगर डिले होता है तो फिर जून रख लो, बट मई में आपके फॉर्म जो है निकल जाते हैं। पिछली बार भी मई में निकल गए थे, जून में जून तक भरे गए थे, फिर जुलाई में आपका एग्ज़ाम जो है कंडक्ट हो गया था, शायद जुलाई या अगस्त, अगर कोरोना की वजह से पेंटिंग आगे डिले नहीं होता है तो, ठीक है। तो ये आप सभी पूछ रहे थे एच पी बी एड का, तो इसलिए मैंने सोचा कि आपको बता दिया जाए इसके बारे में, ठीक है। और कैसे क्या करना है वो आपको मैं बाद में इसके बारे में बता दूंगा, ठीक है। और कोई क्वेश्चन हो बीएड से रिलेटेड तो आप कमेंट करना, मैं बाद में देख लूँगा इसको। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.